तो हेलो एवरीवन, और आज की वीडियो में मैं करने जा रहा हूँ अपने इस terrace गार्डन का रिव्यू या ओवरव्यू। आपने एक किसी वीडियो में मेरा फुल गार्डन नहीं देखा होगा, तो इस पूरे वीडियो में जो भी मैंने terrace गार्डन मेरे दो साल में अभी धीरे धीरे बनाया है, उसकी मैं इस एक वीडियो में ज़रा सा ओवरव्यू देना चाहूँगा। हालाँकि अभी सूरज है तो शायद से थोड़ा क्लियर ना आ रहा हो, तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। तो ये मेरा ड्रम है और इसमें मैंने काफ़ी सारी जो गोट मैन्योर होता है और जो काउडंग है वो मिक्स है। ये पूरा फुल था, मैंने धीरे धीरे जो भी रिक्वायरमेंट हो उस बेसिस पे इसका यूज़ किया है। और ये जो बाकी ड्रम है जिनकी मैंने वीडियो भी बनाई है, अगर आप चाहें तो मैं इसका लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मैंने इसे ऊपर उठाया है। काफ़ी सारे ऐसे ड्रम्स हैं अभी जिसके मुझे मेरे पास काफ़ी सारे कैंडल्स हैं अवेलेबल, और उनके वजह से मैंने इसको आ, मिट्टी से ऊपर उठा के रखा है। इसमें काफ़ी सारे मैंने एलोस के प्लांट लगाए हैं जो पप्स मदर प्लांट से निकलते हैं, वो मैं एक एक ड्रम में डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए रखता हूँ। इसीलिए रखता हूँ कि ऐसा नहीं है कि मुझे सिर्फ एलो ही लग, लगाने हैं, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे ड्रम्स में एलो लगाए हैं। बट वो जो ड्रम है जहाँ मैंने अभी ये एलोज़ लगाए हैं, प्रॉब्लम ये है कि मेरे पास तब प्लांट्स नहीं थे और मुझे वो ड्रम्स खाली नहीं रखने थे। मुझे चाहिए था कि कोई ना कोई ऐसा प्लांट हो जो वहाँ पे रहे। तो तब उस टाइम पे मेरे पास ये जब थे तो एलोवेरा ही थे, इसलिए मैंने इनको प्लांट करके रखे थे। और नर्सरी में जो पेड़ पौधे होते हैं वो काफ़ी महंगे होते हैं। मैंने इसको डिज़ाइन किया था कि इसमें मैं जो ड्रैगन फ्रूट होते हैं उनके प्लांट्स लगाऊंगा। हर हर एक ड्रम में मैं पाँच या चार जो भी इसमें हो बैठ जाते हैं उतने में इसमें ड्रैगन फ्रूट्स के प्लांट्स लगाऊंगा। बट मैंने जब रेट चेक किए, ड्रैगन फ्रूट काफ़ी महंगे आते हैं नर्सरी में, तो मैंने ऑनलाइन परचेस किया है, आते ही होंगे कुछ दो तीन दिनों में आ जाएंगे। तो वो मैं एक एक ड्रम में एक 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 लगाऊंगा। मेरे पास एक ड्रैगन फ्रूट का प्लांट भी है और इसमें मैंने जो ग्राफ्टेड वेराइटीज़ होती है मैंगोज़ की वो लगाई हैं। हालांकि ये ग्रो ज़्यादा जल्दी नहीं हुआ है, क्योंकि ये जब भी ग्रो होता है इसके जो पत्तियां होती हैं नई वाली वो बंदर खा जाते हैं। तो इसको सबसे ज़्यादा स्ट्रगल इसी प्लांट को करना पड़ा है। ये अभी एक साल का है और ये वाला भी, इसको मैंने काफ़ी अच्छे से प्रोटेक्टेड रखा था, इसलिए अच्छे से ग्रो हो पाया और ये बंदरों ने ख़राब कर दिया।
तो आप देख सकते हैं मेरे पास कितने सारे ड्रम्स है जो मैंने मार्केट से आपको पिछले वीडियो में बताया था। तो ये एक मैंगो का वैरायटी है, लंगड़ा आम करके। ये एक अच्छा खासा यहाँ पे ग्रो हो चुका है और इसमें मैंने पत्तियाँ और मिट्टी डाली है। हर एक ड्रम में, ड्रम की वही कहानी है। और नीचे वाली कैंडल्स जो उसे ऊपर उठाए रखती है। कैंडल्स हल्की हैं, इसलिए वो मेरे को ज़्यादा बेनिफिट देंगी। यहाँ पे मैं अभी जो टोमेटोज़ हैं वो भी लगा रहा हूँ। धीरे धीरे एक्सपेरिमेंट करते जा रहा हूँ और कॉन्फिडेंट होते जा रहा हूँ कि जो मैंने मिट्टी बनाई है वो प्रैक्टिकली है कि पॉसिबल है कि नहीं उसमें प्लांट्स लगाना। तो आप रिज़ल्ट देख सकते हैं, टमाटर छोटे बड़े अभी आ रहे हैं। मैं बाकी ड्रम्स में भी जितने भी मतलब खाली हैं या जितने अभी जैसे वहाँ पे एलोवेरा मैंने लगाए थे, उनमें इस तरह से टमाटर के पौधे में लगाऊँगा। हालाँकि हाइब्रिड वेराइटी है, बट ठीक है, क्योंकि एक पौधे से तो मेरा काम बनने नहीं वाला। मुझे मंथ में लगभग एक K G to to K G minimum अपने terrace से टमाटर चाहिए। इस आ, मतलब जो प्लानिंग है उसके बेसिस पे मैं टमाटर के जो भी प्लांट्स है वो ग्रो करूँगा। इस एक ड्रम में मैंने एक ही टमाटो प्लांट लगाया है, बट मैं एक ड्रम में चार से छः प्लांट्स लगा सकता हूँ। ये खाली है क्योंकि इसकी मैंने मिट्टी निकाल दी थी, क्योंकि ये अंदर से क्रैक हो चुका है और इसको मुझे सीना है तार से। ये मेरा नींबू का पौधा है और अभी ये सीज़न नहीं है तो ये फ्रूट्स नहीं दे रहा, मतलब इसकी फ्लावरिंग अभी नहीं हो रही। इसके ये पत्तियाँ झड़ने वाली हैं जल्दी ही और नई पत्तियाँ आ जाएँगी। और इस तरफ हम देखते हैं, ये भी मैंने टमाटर का ही पौधा लगाया है यहाँ पे। इसमें फ्लावर्स तो आ रहे हैं, अभी टोमेटोज बनना बाकी हैं। और इन अभी तक ड्रम्स में मैंने कुछ लगाया नहीं है, तो मैं सोच रहा हूँ इनमें भी ड्रैगन फ्रूट्स के ही प्लांट्स लगाऊंगा। वो मैंगो का एक सीड से ग्रो किया हुआ है, ग्राफ्टेड नहीं तो उसको काफ़ी टाइम लगता है, इसलिए मैं उसे निकाल कर किसी जंगल में लगा दूंगा। मैं ऐसे करता रहता हूँ, जब भी समर टाइम में जितनी सीड्स होती है और ग्रो हो जाती है कहीं फेंकी हुई, तो वो मैं जंगल में जाके लगा देता हूँ। उसकी भी मैंने वीडियो बनाई है, क्योंकि मुझे लगा था तब जब स्टार्टिंग स्टार्टिंग में वीडियो पे यूट्यूब पे डालूंगा तो काफ़ी व्यूज़ आएंगे, जो मुझे मिले नहीं। ठीक है, बट ऐसा ही है मेरा सेटअप। अगर एक नज़र में ये देखे नहीं बनता। मैंने ये 2300 स्क्वायर फीट में लगाए हैं और भी जगह है जहाँ मैं इनको ड्रम्स ला, ला के ऐसे रख सकता हूँ बट अभी मेरे पास मिट्टी अवेलेबल नहीं है। सारी जो मिट्टी थी वो मैंने यहाँ यूज़ कर दी। हाँ और एक चीज़, ये जो अपने कूलर के टब्स होते हैं इनमें भी मैंने वैसे ही रखा था, बट ज़्यादा धूप में ये उतने सस्टेन नहीं कर पाते। और इसमें अगर मैंने जैसे कोरिएंडर लीव्स हो गए, पालक की हो गया, चवड़ी हो गई, वो लगाई थी, बट ये उतना साथ नहीं देते जितना ये प्लास्टिक ड्रम मुझे अभी दे रहे हैं। ये भी एक छोटा सा मैंने लाया था, इसमें भी एक एलो और ये रखे थे। ये मैंने इसलिए रखे खरपतवार जिसे कहते हैं हम या कचरा कहते हैं हम, कि नाइट्रो नाइट्रोजन फिक्सिंग के लिए काम आती है। और ये है मेरा एलोवेरा गार्डन जो भी कचरे से भरा लग रहा होगा। ये एक्चुअली ग्रास है, यह ग्रो हुई हुई ज़रा सा वाइड एंगल दिखा देता हूँ। मैंने ये अभी तक ग्रास काटी क्यों नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है कि ग्रास होने के वजह से उस आ, मिट्टी में मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा स्टोर रहता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग जल्दी होती है जैसे बारिश का टाइम आता है, और उस वजह से ही मेरे एलोवेरा के प्लांट जल्दी ग्रो होते हैं। और मिट्टी जो है उनमें डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती, तो जहाँ वो माइक्रोब्स ऑर्गेनिज्म होते हैं, बैक्टीरियाज होते हैं, वो मरते नहीं हैं डायरेक्ट यूवी लाइट्स के वजह से। ये एक मदर प्लांट है और यही मैंने पहले लगाया था जब मैंने ये मिट्टी लाई थी, और इसी के वजह से यहाँ पे अभी 70 प्लस जो एलो है, एलोवेरा के प्लांट्स है वो लगे हैं। वो वाले भी जो आप मैंने उस ड्रम में दिखाए थे वो भी इसी के हैं। जितने भी मैंने अभी इस terrace पे डिस्ट्रीब्यूट किए हैं, यही से पप्स निकाल निकाल के मैंने वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। अगर मैं एलो और दिखाना चाहूँ, इसमें काफ़ी सारे हैं। मैं इसलिए यहाँ पे पैर नहीं रखता क्योंकि मैंने काफ़ी डेंस इसको लगाया था। अगर मैंने यहाँ पे पैर भी रखा हो तो आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ का तो मर गया। मैंने काफ़ी सारे लगाए थे, जैसे ये देखिए, इसमें मैंने अब भी पैर डाल दिया, बट ठीक है, ये सर्वाइव तो कर रहा है। <clears throat> ऐसे मैंने काफ़ी सारे लगाए हैं और जो पप्स निकलेंगे उनको डिस्ट्रीब्यूट करूँगा या किसी दोस्त को दूंगा। और ये मैंने जो ग्रोइंग ग्रो के सीड्स ग्रोइंग के लिए ट्रेस लाई थी वो, और ये हैं मेरे cactus जिनको मैं यहाँ रखता हूँ, क्योंकि यहाँ पे छाव और धूप एक आ, मतलब मेंटेन एनवायरनमेंट के साथ आती है। और ये मैंने यहाँ एक बाउंड्री बनाई है। जो भी टैंकर से एक्स्ट्रा वाटर लीकेज हो रहा हो या एकदम ओवरफ्लो होने के बाद जो गिरता है पानी तो वो नीचे सेटल डाउन होता है और नीचे से इन पॉट्स को पानी मिलता है, क्योंकि मैं ऊपर से इनको पानी डालता नहीं हूँ, क्योंकि देख सकते हैं आप यहाँ पे मैंने ये पॉलीथीन्स लगाई हुई है ताकि अच्छे से ग्रो हो सके। इनके एक एक जो cactus है उनकी मैं एक स्पेसिफिक डेडिकेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। मैं और भी ऐसे cactus लाता रहता हूँ जैसे जैसे मुझे आ, मतलब मेरे पास उतना पैसा होता है। मैं बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने वाला इंसान नहीं हूँ कि gardening है तो महीनों में हज़ार या दो हज़ार रुपये खर्च करूँ। किसी नर्सरी में गया तो बस कोई भी प्लांट पसंद आया और ख़रीद के ले आया, इस तरह के मेंटालिटी का मैं नहीं हूँ। मुझे लगता है कि पैसा कम से कम खर्च हो और gardening अच्छे से अच्छी हो। इस तरह से मैं अपनी प्लानिंग करता हूँ कि मुझे कौन सा प्लांट लगाना चाहिए मेरे इस terrace पे, जिससे मुझे फ़ायदा भी हो, हेल्थ हेल्थ बेनिफिट्स हो और मेरा terrace है वो भी अच्छा दिखे, लोगों को अट्रैक्ट करे। तो यही है मेरा जब तक अभी तक का जो terrace गार्डन है। हाँ, मैं आपको दिखाने वाला था ड्रैगन फ्रूट का प्लांट। तो ये मैंने नर्सरी से एक साल पहले, एक साल नहीं नौ महीने पहले दो सौ रुपये का ये प्लांट लगा लगाया था। बट अभी तक इतने नौ महीने हो चुके हैं और इसमें इसकी growth ज़्यादा बड़ी नहीं है। मुझे लगा था कि बहुत बढ़ेगी तो इसके लिए मैंने पाइप भी डाला था सपोर्ट के लिए, बट कुछ काम का नहीं आया। बट इसके नीचे एक साइड में पप आ चुका है, तो ये जो है ये अच्छे से ग्रो करेगा, होप सो। और जो भी नए वाले लाऊंगा वो इसके भी आसपास लगाऊंगा। अगर मैं पाँच जो एलो मतलब ये जो ड्रैगन फ्रूट है वो लाता हूँ तो वो मुझे नाइन्टी फोर या हंड्रेड रुपीज़ के पड़ रहे हैं ऑनलाइन फ्री डिलीवरी में। तो ऐसे ही मैं जो मेरे पास कंटेनर्स हैं एक्स्ट्रा पड़े हुए जहाँ पे मैंने एलोज भी लगाए हैं, उन कंटेनर्स में मैं एलोज के साथ साथ उनको लगाऊंगा।
आपको ये बहुत ज़्यादा भरे हुए लग रहे होंगे, पर यकीन मानिए इसमें पत्तियाँ ज़्यादा हैं, मिट्टी कम है और ये काफ़ी हल्के हैं। वरना ये जब कैंडल में डाल रहा था तो ये मुझसे उठाए नहीं जाते। मैंने ये अकेले उठाए हैं, वो अपने भाई के साथ उठाए होंगे, पर जितने जहाँ भी मैंने कैंडल्स डाली हैं ये वाली, वो मैंने अकेले ही किए हैं। मेरी शाम यही जाती है घूमने फिरने में और स्ट्रेस लेवल मेरा काफ़ी कम हो जाता है यही gardening करते करते। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं ऐसे ही वीडियो आज आपके लिए लाता रहूँगा और मिलते हैं जल्दी ही किसी नए टॉपिक के साथ किसी नए वीडियो में। Thank you so much for watching my video.